ओके, इस वीडियो में हम देखेंगे कि snippingtool का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है। जिस तरह से मोबाइल में हम यूज़ करते हैं, स्क्रीनशॉट लेते हैं, तो अगर Laptop पे करना होगा तो हम snippingtool लेंगे। तो यहाँ पर सर्च बॉक्स में होम बटन के साथ ये जो सर्च बॉक्स है, यहाँ पर S N I double P snip मैंने लिखा, तो ये जो टूल सबसे पहले आ रहा है snippingtool, इसको क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद इसमें न्यू के ऊपर जाएंगे, न्यू के बटन पे क्लिक करेंगे। अब जो पेज आपने खोला हुआ है ये उसको स्निप कर सकते हैं। तो मैं अगर यहाँ से इतना सा स्क्रीनशॉट लेना चाहती हूँ तो ये देखिए, ये चीज़ एक इमेज या स्क्रीनशॉट की शक्ल में मेरे पास आ गई है। अब कंट्रोल एस करेंगे और इसको हम पिक्चर्स के अंदर सेव कर लेते हैं। तो ये जो है स्क्रीनशॉट हमारा हमारे पीसी में स्टोर हो गया है। Thanks for watching. और एक और टूल भी है, अगर आपको snippingtool नहीं पसंद आ रहा, हम्म, उसका नाम है SNIP&SKETCH। ये देखिए, ये SNIP&SKETCH, इसको क्लिक करें तो इसका ये वाला आइकन सा है। यहाँ से इसमें भी न्यू के बटन से जाएंगे और न्यू के बटन पे जाने के बाद अब जहाँ पे भी हमें कुछ स्निप करना था हम करेंगे। फ़िलहाल ये ठहरे एक सेकेंड, SNIP&SKETCH को मैं खोलती हूँ, न्यू पे जाती हूँ और अब यहाँ से मैं इसको SNIP&SKETCH की मदद से इसको मैंने स्निप कर लिया। तो ये भी एक इमेज की शक्ल में स्टोर हो जाएगा। इसको भी कंट्रोल एस करके इमेजेस में स्टोर कर सकते हैं, इसको एडिट भी कर सकते हैं। हाइलाइटर और पेंसिल वगैरह भी इसके साथ हैं। ठीक है, कोई कलर, कोई शेड कुछ आप इसके ऊपर करना चाहते हो अपने, जैसे हम व्हाट्सएप पे करते हैं कि हम इमेजेस के साथ मार्कर कलर वगैरह यूज़ कर सकते हैं, हाइलाइटर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी हमारे पास हाँ snippingtool ये चीज़ नहीं देता, लेकिन SNIP&SKETCH ये वाली चीज़ भी देता है। तो इसको भी कंट्रोल एस अगर मैं करती हूँ तो अब जो है ये भी पिक्चर्स के अंदर हम इसको सेव कर सकते हैं और ऑलरेडी एक बार ये इसके अंदर सेव भी है। देखिए ये पिक्चर्स में ये सेव हो जाएगा। इसको कोई नाम देना चाहते हैं नाम दे लेंगे। And thanks for watching.